आज एद के मौके पर फाइनली दा मोस्ट अवेटेड मूवी राधे रिलीज हुई फैन्स काफी समय से सलमान खान की इस फिल्म का इंतजार कर रहे थे की मौत के बाद से ही उनके लिए नियाय की मांग लगातार ट्विटर के जरीय उठती रही है अब ऐसे में जब सलमान खान की फिल्म में रिलीज हुई तो एक बार फिर से बॉलिवुड हस्तियों को निशाने पर लिया जा रहा है तीन हफ़ते पहले जब फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था तब भी राधे का बहिशकार करने की मांग ट्विटर पर उठी थी फिल्म के रिलीज होने के बाद ट्विटर पर लोगों ने कई ट्वीट्स कर गुस्ता जाहिर किया एक यूजर ने लिखा बॉलिवुड माफिय और एंटी नाशनल और ड्रग लेने वाले लोगों के अंडर वर्ल्ड के साथ गहरे तालुक है हमारी मेहनत की कमाई इन पर खर्च होती थी लेकिन अब नहीं राधे फिल्म का बहिशकार करो के ट्रेंड को सपोर्ट करें एक यूजर ने लिखा जब भी मैं सल्मान खान को देखती हूँ तो मैं सुशान की मडर मिस्ट्री के बारे में सोचने लगती हूँ जो कि अभी तक अंसुल जी है मिस्यू सुशान भाई वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि सल्मान की इस फिल्म पर हिंदूों की भावना को आहत करने का आरोप लगा रहे हैं एक यूजर ने लिखा पिछले को सालों में ये चेंड बन गया है कि हिंदूों की भावना का मजा को ड़ाया जाए इस तरह की चीजे फिल्मों और कॉमेडी शोज में देखने को मिल रही है बता दे रादे फिल्म पहली सिनमा घरों में रिलीज होनी थी लेकिन कोरोना वाइलस के चलते थीटर रिलीज को रद्द कर दिया गया फिल्म आज यानि गुरुवार को जी फाइफ पर रिलीज हुई है इसके अलावा ओवर्सीज में भी ये फिल्म कई स्क्रीन्स पर रिलीज हुई फिल्म का दर्शक भी सब्री से इंतजार कर रहे थे लेकिन अब लग रहा है कि सल्मान की इस फिल्म को देखकर उनकी कई फैन्स मायूस हुए है इस मुद्वे पर अपनी राए कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्स्ट्राइब करना ना भूले हमारा डिजिटल चैनल टीवी नाइन भारत वरिश हमने की गल्ती फिर एक बार कोरोना ने किया दोबार अप रहा मास्क दो गस्दूरी करें अपनी सुरक्षा पुद्ध कोरोना टी का हम सब को लगाना है मिलकर साथ समस्दारी से कोरोना को हराना है